हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with Akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। महिला सुपरवाइज़र प्रश्न बैंक बहुत ही शानदार मैंने तैयार किया है। ग्यारह हज़ार एक प्रश्नों का प्रश्न बैंक है। इसमें आपके सारे के सारे सब सब्जेक्ट, सारे के सारे टॉपिक कवर होते जाएंगे। और इसको अगर आपने कर लिया ना तो आप सुपरवाइज़र एग्ज़ाम को बिल्कुल ऐसा नहीं होगा कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा। इसके पहले के दो वीडियो नहीं देखे हैं ज़रूर देख लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट में इसकी लिंक बना दी है, ग्यारह हज़ार एक प्रश्न बैंक के नाम से या सुपरवाइज़र प्रश्न बैंक के नाम से आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दी है, कमेंट बॉक्स में भी उसकी लिंक डाल दूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके हमारे पहले और सेकेंड जो पार्ट था उसमें पंचानवे क्वेश्चन हो चुके थे। आज हम छियानवेवें क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। तो छियानवेवा क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा विटामिन है जिसको मानव की कोशिकाएं संश्लेषित नहीं करती हैं? तो vitamin B seven, vitamin B seven या ये पूछ सकते हैं कि विटामिन का ऐसा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है वो तेरह विटामिनों का संग्रह होता है। और जो विटामिन होता है, सॉरी टोटल जो विटामिन होते हैं वो तेरह विटामिन होते हैं। और जो विटामिन बी है वो आठ विटामिनों का, जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है वो आठ विटामिनों का समूह होता है। पूरा का पूरा जो विटामिन होते हैं वो कितने होते हैं? तेरह होते हैं। और जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है वो कितने विटामिनों का समूह होता है? आठ विटामिन का समूह होता है। मानव की जो कोशिकाएं हैं वो विटामिन बी सेवन का संश्लेषण नहीं करती हैं। विटामिन डी का संश्लेषण मानव की कोशिकाएं करती हैं, जबकि विटामिन बी सेवन का संश्लेषण मानव की कोशिकाएं नहीं करती हैं। सुक्रोज एक अनअपचयी शर्करा है। अनअपचयी शर्करा मतलब क्या होता है? जिसको तोड़ नहीं सकते हैं। सुक्रोज उस प्रकार की शर्करा है जिसको दुर्बल अणुओं में इसको तोड़ा नहीं जा सकता है। तो आपसे पूछ सकते हैं कि सुक्रोज किस प्रकार की शर्करा है, तो सुक्रोज अनअपचयी शर्करा है, मतलब इसको कमजोर तत्वों में, कमजोर अणुओं में तोड़ नहीं सकते हैं। अनअपचयी शर्करा क्या होती है? जिसे अन्य यौगिकों की सहायता से कमजोर नहीं कर सकते। माल्टोज और लैक्टोज क्या है? ये अपचायी शर्करा है, मतलब इसको आप तोड़ तोड़ सकते हो। माल्टोज को भी तोड़ सकते हो, और माल्टोज जो कि ग्लूकोज से मिलके बना होता है, और लैक्टोज ये भी ग्लूकोज और गैलेक्टोज से मिलके बना होता है। तो ये जो ऐसे होते हैं इनको ये दो अवयवों से मिलकर बने होते हैं, मतलब इनको कमजोर अवयवों में तोड़ सकते हैं। लेकिन सुक्रोज क्या है, उसको हम नहीं तोड़ सकते हैं। माल्टोज और लैक्टोज को तोड़ सकते हैं, इसलिए ये अपचायी शर्करा है। ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज ये क्या है? ये एकल शर्करा है। ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज क्या है? ग्लूको ग्लूकोज हुआ, फ्रक्टोज हुआ और जो गैलेक्टोज हुआ वो जो है वो एकल शर्करा है, मतलब सिंगल एकल शर्करा से बना होता है। C six H twelve O six इसका सूत्र होता है। और ये किस प्रकार की शर्करा होती है? एकल शर्करा होती है। मेरी जो टॉपिक वाइज सीरीज चल रही है A सीरीज, जिसमें हमने लगभग बारह वीडियो कर लिए हैं, जो तेरहवां वीडियो आएगा वो कार्बोहाइड्रेट का ही आएगा। उसमें हम सारा का सारा कार्बोहाइड्रेट पढ़ लेंगे। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, लैक्टोज क्या होता है, फ्रक्टोज क्या होता है, सारे के सारे फैक्ट कार्बोहाइड्रेट से संबंधित पढ़ लेंगे। एक कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है।
गर्भवती महिला जो होती है उसको प्रतिदिन कितने ग्राम कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है? सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि गर्भवती महिला को प्रतिदिन कार्बोहाइड्रेट की कितनी मात्रा आवश्यक होती है। आईसीएमआर 2020 की रिपोर्ट के अनुसार बताइएगा कि गर्भवती महिला को प्रतिदिन कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी आवश्यक होती है। ग्राम में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा मापी जाती है और कितनी आवश्यक होती है। अगर नहीं पता है तो गूगल कीजिए, लेकिन ज़रूर बताइएगा, इससे आपको ये प्रश्न याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोज का सरल सूत्र क्या होता है? C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का सरल सूत्र होता है। C six H twelve O six क्या होता है? ग्लूकोज का सरल सूत्र होता है, याद रखिएगा। क्या सूत्र होता है? सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स, ये ग्लूकोज का सरल सूत्र होता है। सामान्य प्रसव को क्या बोला जाता है? सामान्य प्रसव मतलब बहुत आसानी से हो गया है, इसमें सीजनिंग वगैरह नहीं हुई है, मतलब बिना विदाउट ऑपरेशन हो गया है, तो सामान्य प्रसव हो जाता है। और जो पूरा का पूरा नब्बे सॉरी नौ महीने कंप्लीट होने पर होता है, या बोलें चालीस सप्ताह कंप्लीट करने पर होता है, या दो सौ अस्सी दिन कंप्लीट करने पर, ये पूरी गर्भावस्था की अवधि होती है, या तो दो सौ अस्सी दिन हो या नौ महीना हो या चालीस हफ्ते हो, ये तीनों के तीनों में अगर इसी इन्हीं तीनों अवधि में अगर होता है प्रसव तो उसको क्या बोलते हैं? उसको यूटोशिया बोलते हैं। तो सामान्य प्रसव क्या कहलाता है? सामान्य प्रसव क्या कहलाता है? सामान्य प्रसव को यूटोशिया कहते हैं। असामान्य प्रसव मतलब जो अपने समय से पहले हो जाता है, दो सौ अस्सी दिनों के पहले हो जाए या सैंतीसवें सप्ताह से पहले हो जाए, या आपका नौ महीने से पहले हो जाए, सातवें आठवें महीने में डिलीवरी हो जाए, तो वो वाला जो प्रसव क्या होता है वो डिस्टोसिया कहलाता है। सामान्य प्रसव को क्या बोलते हैं? यूटोशिया। असामान्य प्रसव को क्या बोलते हैं? Dystocia. Very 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 important है ये, ये इस प्रकार के क्वेश्चन सुपरवाइजर में पूछे जाते हैं, तो इसको अच्छे से आपको कर लेना है। अगला है पेट के निचले हिस्से को पेडू या पेल्विस कहते हैं। पूछा जाता है कि ये पेल्विस क्या होता है। जब भी महिलाओं को दिखाने जाते हैं तो अक्सर ये पेल्विस के बारे में बात की जाती है कि पेल्विस क्या होता है। तो पेल्विस क्या होता है? जो पेट का निचला हिस्सा होता है उसको पेडू या पेल्विस कहते हैं। किसको कहते हैं? जो पेट का निचला हिस्सा होता है उसको पेडू या पेल्विस कहा जाता है। इसमें पेट के निचले हिस्से की आंतें, मूत्राशय और अंडाशय शामिल होते हैं। तो पेट का निचला हिस्सा क्या कहा जाता है? पेडू या पेल्विस कहा जाता है। याद रखिएगा, पूछ सकते हैं ये पेल्विस भाग कहाँ होता है, तो पेट के निचले भाग में होता है। अगली बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, टोकोलिटिक्स क्या होता है? टोकोलिटिक्स, टोको से याद रखना, टोकोलिटिक्स क्या होती हैं, टोकोलिटिक्स दवाइयाँ क्या होती हैं। तो टोकोलिटिक्स दवाइयाँ ऐसी दवाइयाँ होती हैं जिसका उपयोग गर्भावस्था के दौरान महिला के गर्भाशय को संकुचन को धीमा करने के लिए या रोकने के लिए किया जाता है। देखो जो हार्मोन होते हैं जैसे रिलैक्सिन हार्मोन हो गया, ऑक्सीटोसिन हार्मोन हो गया, ये हार्मोन क्या करते हैं, ये जो गर्भाशय होता है, जैसे कि बच्चा पैदा होने वाला होता है तो गर्भाशय की दीवारों को संकुचित करने का काम करते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, बहुत ज़्यादा हो जो होने लगता है, तो उसको रोकने के लिए कि संकुचन अब ना हो, हो ना, और संकुचन को धीमा करने के लिए हम जिन पदार्थों का उपयोग करते हैं उसको टोकोलिटिक्स बोलते हैं। याद रखना, टोकोलिटिक्स एक ऐसी दवाइयाँ होती हैं जिसका उपयोग गर्भावस्था के दौरान गर्भाशय के संकुचन को धीमा करने के लिए या रोकने के लिए करते हैं। इन्हें आमतौर पर समय से पहले प्रसव से पीड़ा प्रसव पीड़ा से गुजर रही महिलाओं को एक से दो दिन तक प्रसव में देरी करने के लिए दिया जाता है। मतलब अब जैसे कि आपकी डिलीवरी टाइम जैसे कि दे दिया कि आज जैसे चार अगस्त है, आपकी डिलीवरी टाइम चार अगस्त है, आपका बच्चा चार अगस्त को आना है, लेकिन क्या हो रहा है कि तीस जुलाई से इकतीस जुलाई से ही एक, एक दो तारीख तक बहुत ज़्यादा आपको पेन होने लगा और आपका जो गर्भाशय है वो संकुचित होने लगता है, चौड़ा होने लगता है। तो डॉक्टर क्या करते हैं कि उसकी अभी आपका प्रसव का समय नहीं हुआ है लेकिन दर्द होना स्टार्ट हो गया है, तो उसको और डिले करने के लिए ये जो टोकोलिटिक्स दवाइयाँ दी जाती हैं ताकि आपका जो गर्भाशय है वो कम संकुचित हो। तो याद रखना, एक से दो दिन तक प्रसव में देरी के लिए कौन सी दवाइयाँ दी जाती हैं, टोकोलिटिक्स दवाइयाँ दी जाती हैं। एक आ, मासिक धर्म के समय जब पीरियड्स आते हैं महिलाओं को तो दर्द होता है, सभी महिलाओं को होता होगा। तो जनरली ऐसी कोई महिला नहीं है जिनको पीरियड्स आते हों और उन्हें दर्द नहीं होता, किसी को ज़्यादा होता है, किसी को कम होता है। तो मासिक धर्म के दौरान जो दर्द होता है उस दर्द को डिसमेनोरिया बोलते हैं। मासिक धर्म के समय जो दर्द होता है, जो पीड़ा होती है, उस दर्द को क्या बोला जाता है? उस दर्द को डिसमेनोरिया बोला जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, क्या बोला जाता है? डिसमेनोरिया बोला जाता है दर्दनाक मासिक धर्म को। इसको लिख लेना, ये ऐसे फैक्ट हैं जो एग्जाम में आना ही है। अगला है मासिक धर्म की अनुपस्थिति। अगर मासिक धर्म नहीं होता आता है किसी महीने में, गर्भावस्था जैसी स्थिति आती है, किसी अन्य कारणों से भी आ, मासिक धर्म जो होता है अनियमित हो जाता है, एब्सेंस हो जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं मासिक धर्म की अनुपस्थिति को? उसको बोला जाता है एमेनोरिया। क्या बोला जाता है? एमेनोरिया। डिसमेनोरिया क्या होता है? जो मासिक धर्म के समय दर्द होता है। और एमेनोरिया क्या होता है? मासिक धर्म की अनुपस्थिति को एमेनोरिया कहते हैं। अगला है प्रीक्लेम्सिया, प्री एक्लेम्सिया जिसको हम बोलते हैं, इसमें ए भी आ जाएगा। प्री एक्लेम्सिया क्या हो जाती है? जैसे गर्भावस्था आ रहा है तो गर्भावस्था में अचानक से बीपी बढ़ जाता है, तो जो रक्तचाप में अचानक जो वृद्धि होती है, रक्तचाप की अचानक जो वृद्धि होती है, बीपी बढ़ जाता है गर्भावस्था के दौरान, तो वो जो स्थिति है वो प्री एक्लेम्सिया कहलाती। तो गर्भावस्था में रक्तचाप में वृद्धि होना क्या कहलाता है? प्री एक्लेम्सिया कहलाता है। प्री एक्लेम्सिया को पहले टॉक्सीमिया कहा जाता था। प्री एक्लेम्सिया को क्या कहा जाता था पहले? पहले टॉक्सीमिया कहा जाता था और अब इसको क्या बोला जाता है? प्री एक्लेम्सिया बोला जाता है।
अंतः गर्भाशयी विकास प्रतिबंध, इसको बोलते हैं IUGR, जिसे भ्रूण विकास प्रतिबंध भी बोला जाता है, और या भ्रूण विकास प्रतिबंध को क्या बोलते हैं? FGR। अंतः गर्भाशयी विकास प्रतिबंध किसको बोलते हैं? IUGR को। और भ्रूण विकास प्रतिबंध किसको बोलते हैं? FGR को। IUGR क्या है? प्री एक्लेम्पसिया होने पर हो सकता है। प्री एक्लेम्पसिया अभी मैंने आपको ऊपर बताया था कि यदि बीपी गर्भावस्था के दौरान बढ़ जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं? आईयूजी सॉरी प्री एक्लेम्पसिया बोलते हैं। और ये प्री एक्लेम्पसिया की स्थिति कब बनी रहती है? ये IUGR के समय बनी रह सकती है। IUGR को क्या बोलते हैं? अंतः गर्भाशय विकास प्रतिबंध। इसके फुल फॉर्म भी देख लेते हैं। IUGR को बोलते हैं intra uterine growth restriction. Intra uterine growth restriction होता है यदि जो यूटेराइन होती है वो गर्भाशय होती है, उसमें कोई निरोध उत्पन्न होता है तो ये स्थिति होती है। FGR को बोलते हैं भ्रूण वृद्धि वृद्धि जो या foetus growth restriction. Foetus growth restriction FGR को बोला जाता है। ये एक ऐसी स्थिति होती है जिसमें अजन्मा बच्चे का आकार गर्भावस्था के हफ्तों की अपेक्षा छोटा होता है। मतलब जैसा एक बच्चे का आकार होता है, हर अवस्था का एक आ, बच्चे का एक आकार होता है कि चार महीने में बच्चा इतने इंच का होगा, छः महीने में इतना होगा, आठ महीने में इतना होगा। तो वो जो अगर FGR की स्थिति हो जाती है तो उसको हम भी जो फीटस ग्रोथ रेस्ट्रिक्शन बोलते हैं। इसमें क्या होता है ना कि बच्चा पेट में उसका जो आकार होता है वो बहुत छोटा हो जाता है, तो इसको हम बोलते हैं फीटस ग्रोथ रेस्ट्रिक्शन। इसे अक्सर दसवें प्रतिशत से कम अनुमानित वजन के रूप में वर्णित किया जाता है। गर्भावस्था में योनि के म्यूकोसा का नीला रंग होना। गर्भावस्था में जो योनि होती है उसका जो म्यूकोसा होता है, जो गर्भावस्था में एक योनि होती है उसका एक अंदर एक म्यूकोसा नामक एक पदार्थ होता है, वो अचानक से इसका कलर कैसा हो जाता है? ब्लू हो जाता है। तो गर्भावस्था में योनि के म्यूकोसा का नीला रंग क्या कहलाता है? उसको नीले रंग को क्या बोलते हैं? चैडविक चिन्ह बोलते हैं। आपसे पूछ सकते हैं कि चैडविक चिन्ह क्या होता है, तो क्या होता है? गर्भावस्था में योनि के योनि के म्यूकस का म्यूकोसा का सॉरी नीला रंग होना चैडविक चिन्ह कहलाता है। चैडविक लक्षण में क्या होता है? गर्भाशय की जो ग्रीवा होती है और लेविया का नीला पड़ना, जो लेविया होता है वो पदार्थ नीला पड़ जाता है और जो गर्भाशय की ग्रीवा है वो नीली पड़ जाती है। बढ़े हुए रक्त प्रवाह का पड़ना, मतलब आपका जो बीपी है वो बढ़ जाता है, तब ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है। कब ये स्थिति हो, चाडविक लक्षण जैसी स्थिति कब उत्पन्न होती है कि जब गर्भाशय की ग्रीवा होती है या लेविया जो होता है वो नीला पड़ जाता है, तब ऐसी स्थिति बढ़ पड़ जाती है। या जो बीपी होता है वो अगर हाई हो जाता है तो ऐसी स्थिति बन जाती है।
इसके अलावा प्रोम का फुल फॉर्म याद रखिए, pre mature rupture of membranes. PROM का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रोम का फुल फॉर्म होता है pre mature rupture of membranes. क्या बोलते हैं? Pre mature rupture of membranes बोलते हैं। जो मेम्ब्रेन्स होती हैं समय से पहले टूट जाती हैं, अगर समय से पहले झिल्ली अगर टूट जाती है तो वो प्रोम की स्थिति बनती है। जब प्रसव शुरू होने से पहले ही जो एम, जैसे ही प्रसव होता है ना तो एक द्रव निकलने लगता है जिसको एमिनोटिक द्रव बोलते हैं, जो कि एक बच्चे के चारों ओर रहता है। तो लेकिन अगर ये समय से पहले ही झिल्ली टूट जाती है तो एमिनोटिक द्रव लीक हो जाता है। इसे आमतौर पर पानी का टूटना बोलते हैं। आ, मैं हम मेरे घर में आ, मेरी मेरे जो मैं भाई है, ट्विंस हुए थे मेरे जो भाई हैं, उसके साथ जब भी मैं मैं ज़्यादा मतलब मैं सबसे बड़ी हूँ घर में, तो छोटा भाई है मेरा, जब भी उसको होना था तो मैं फिफ्थ सिक्स में थी। मैंने देखा था कि एकदम से मेरी मदर को एकदम से पानी पानी जैसी स्थिति बन गई थी, क्योंकि ट्विंस थे, हम लोगों को नहीं पता था कि वो ट्विंस हैं, और एकदम से पानी पानी उन, उनका निकलना स्टार्ट हो गया था। तो इसको पानी का टूटना भी बोलते हैं। ये मेरे सामने देखी हुई हकीकत है, इसलिए मैं बता रही हूँ। तो समय से पहले झिल्ली का टूटना क्या कहलाता है? प्रोम कहलाता है। जब प्रसव शुरू होने से पहले ही एम्नियोटिक द्रव जो है वो लीक होना स्टार्ट हो जाता है, उसको प्रोम कह कहते हैं। ये इसके बारे में पढ़ लेते हैं। यदि यह गर्भावस्था के सैंतीस सप्ताह के बाद होता है, यदि ये गर्भावस्था के सैंतीस सप्ताह बाद हो गया, मतलब जो झिल्ली टूट गई है, और तो ये अगर ये सैंतीस सप्ताह बाद हो जाता है तो ये स्थिति क्या कहलाती है? आ, तो तो आप सैंतीस सप्ताह बाद होता है तो आपका जो बच्चा है, सॉरी जो आपका प्रदाता है, मतलब आपकी माँ जो है वो आपके बच्चे को जन्म देती है, मतलब जो माँ है उसके बच्चे को जन्म देती है। यदि सैंतीस सप्ताह बाद होता है, सैंतीस सप्ताह बाद ये झिल्ली टूटती है। झिल्ली का समय से पहले टूटना एक चिकित्सीय स्थिति है जो गर्भा सप्ताह के गर्भावस्था के सैंतीस सप्ताह बाद प्रसव शुरू होने से पहले होती है, जब एम्नियोटिक द्रव और बच्चे को रखने वाली जो एम्नियोटिक थैली है वो क्या होती है, फट जाती है। यदि ये सैंतीस सप्ताह से पहले हो गई तो बच्चा नहीं, मतलब एक पूर्ण बच्चा पैदा नहीं होता है, लेकिन अगर ये सैंतीस सप्ताह के बाद होती तो बच्चा होता तो है लेकिन थोड़ा सा कमज़ोर होता है, क्योंकि बच्चे का जो मेन डिलीवरी टाइम होता है वो चालीस हफ्ते दो सौ अस्सी दिन या नौ महीने, इस प्रकार से बच्चों का जो प्रसव समय है वो सॉरी डिलीवरी समय है, गर्भावस्था समय है, वो मापा जाता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय दृष्टिहीनता कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? राष्ट्रीय दृष्टिहीनता नियंत्रण कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? राष्ट्रीय दृष्टिहीनता नियंत्रण कार्यक्रम 1976 में आरंभ हुआ। कब हुआ? तो इसको इसको अंधत्व नियंत्रण कार्यक्रम भी बोलते हैं। राष्ट्रीय क्षय रोग नियंत्रण कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? उन्नीस सौ बासठ में हुआ। इसका फिर एक तपेदिक नियंत्रण उन्मूलन कार्यक्रम आया था उन्नीस सौ बानवे में, वो तपेदिक उन्मूलन नाम से आया था। राष्ट्रीय मलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? राष्ट्रीय मलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम उन्नीस तिरपन में हुआ। राष्ट्रीय फाइलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम कब आया? राष्ट्रीय फाइलेरिया नियंत्रण कार्यक्रम 1955 में आया। राष्ट्रीय कुष्ठ रोग नियंत्रण कार्यक्रम कब आया? कुष्ठ रोग नियंत्रण 1955 में आया। पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम कब आया? पोलियो उन्मूलन कार्यक्रम उन्नीस सौ पंचानवे में। कुष्ठ रोग कब आया? 1955 में। पोलियो उन्मूलन कब आया? उन्नीस सौ पंचानवे में। राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम 2014 में आरंभ हुआ। आयुष्मान भारत कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? आयुष्मान भारत कार्यक्रम जो आरंभ हुआ था वो 2018 में हुआ था। आयुष्मान भारत कार्यक्रम कब? 2018। फ्रेंड्स, ये मेरा महिला सुपरवाइज़र का पैकेज है। महिला सुपरवाइज़र के नोट्स में आपको टोटल सेवन बुकलेट मिल दी जाती हैं। इसमें साथ में एक एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट दिया जाता है तीन हज़ार प्रश्नों का, एक वन लाइनर की बुकलेट दी जाती है एक हज़ार वन लाइनर, और पांच बुकलेट जो होती हैं वो थ्योरी की दी जाती है। सबसे मेन चीज़ इसके साथ हम एक ग्रुप प्रोवाइड कराते हैं ऑनलाइन। यहाँ पर हम आपकी ऑनलाइन तैयारी कराते हैं। डेली ऑनलाइन एक पीडीएफ दी जाती है। जो ग्रुप में हमारी चल रही है वो बी सीरीज़ चल रही है। डेली पीडीएफ दी जाती है, डेली उस टॉपिक को तैयार करने को बोला जाता है और डेली ही टेस्ट लिए जाते हैं। एक टारगेट बना देते हैं हम आपको कि आज आपको ये टॉपिक तैयार करना है। हर रोज़ रात को दस बजे से टेस्ट होता है, चालीस से पचास क्वेश्चन टेस्ट में दिए जाते हैं, तो आपके वो क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं। साथ में हम डेली पीडीएफ में करीब सौ से दो सौ क्वेश्चन का एक टॉपिक तैयार करके देते हैं। साथ में कोई भी एक टॉपिक को पूरा तरह से समझाया जाता है, चाहे वो आईसीएमआर की रिपोर्ट हो, चाहे प्रबंधन का कोई टॉपिक हो, बहुत ईजी लैंग्वेज में उसको तैयार करवाते हैं। और ये सेवन जो बुकलेट हैं वो आपके घर पहुंचती हैं। आप देख सकते हैं इस प्रकार का पूरा पैकेज है। ये तीन हज़ार प्लस एमसीक्यू का एक पैकेज है पूरा। महिला पर्यवेक्षक प्रैक्टिस जो पेपर है और टेस्ट है, संपूर्ण सिलेबस इसमें एमसीक्यू रूप में दिया गया है। बहुत इजी लैंग्वेज में ये क्वेश्चन कवर किए गए हैं। ये आपको इसके साथ मिलेगा और साथ में मेरी सारी वीडियोस जो रहेंगी उसकी पीडीएफ भी आपको इसी में दी जाती हैं। ये इस प्रकार का राष्ट्रीय टीकाकरण चार्ट भी आपको दिया जाता है, जैसे कि ग्रुप में इस प्रकार के चार्ट द्वारा याद कराया जाता है। ये टोटल सेवन बुकलेट आपको मिलेंगी। जैसे ही आप पेमेंट करते हैं, अपना पूरा एड्रेस भेजते हैं, हम आपको एक ग्रुप से जोड़ लेते हैं, ग्रुप में आपकी तैयारी स्टार्ट करवा देते हैं। और जैसे ही ग्रुप में तैयारी स्टार्ट होती है, आप बिल्कुल एक रूटीन से बंध जाता है कि आज हमको ये टॉपिक तैयार करना है। आप बिल्कुल आलसी नहीं मारते हैं, क्योंकि आपको वो दिन टॉपिक के लिए दिया जाता है कि आपको ये टॉपिक कंप्लीट करना है। आपके साथ में सारी लड़कियां और कॉम्पिटिटर रहती हैं जो टेस्ट देती हैं, तो आपको भी लगता है कि हम इनसे आगे निकलें, तो वो आप तैयारी करते हो। इस प्रकार से एक माहौल बनता है। और ये सेवन बुकलेट आपके घर पे जाती हैं। तो अगर आप भी हमारा नोट्स लेना चाहते हैं ये इजी लैंग्वेज का, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है six two six zero one nine zero nine double four. यहाँ पे आप व्हाट्सअप करके अपना पूरा एड्रेस भेजकर ये नोट्स मंगा सकते हैं। हमारे ये ग्यारह हज़ार प्रश्नों का जो सेट है ये भी आपको वहाँ निःशुल्क दिया जाता है। डेली की पीडीएफ वहाँ प्रोवाइड करा दी जाती है और फिर इनका भी टेस्ट ले लिया जाता है, ताकि आपको केवल पीडीएफ पीडीएफ इकट्ठी ना हो, आप पढ़ के उनका टेस्ट भी दें।
ये जिस प्रकार के फैक्ट मैं वन लाइनर करा रही हूँ, ऐसे वन लाइनर मैं वहाँ दिन भर भेजती हूँ। दिन भर वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे प्रश्नों की तैयारी कराई जाती है। एक स्पेशल से फैक्ट होते हैं वो डेली डेली बच्चों के क्लियर होते जाते हैं। पीडीएफ तो अलग ही है, साथ में जो प्रश्न वन लाइनर भेजती रहती हूँ वो अलग ही है, और एमसीक्यू में उनकी प्रैक्टिस कराती रहती हूँ। तो राष्ट्रीय किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? 2014 में। आयुष्मान भारत कार्यक्रम कब आरंभ हुआ? 2018 में। एक संतुलित आहार जो होता है उसमें प्रतिदिन दूध या दही की कितनी मात्रा आवश्यक होती है? तो एक संतुलित, एक बोलते हैं ना, एक बैलेंस डाइट जिसको बोला जाता है, एक संतुलित आहार जिसको बोला जाता है, उसमें प्रतिदिन दूध या दही की मात्रा 300 ml होती है। 300 ml दूध या दही आवश्यक होता है प्रतिदिन एक संतुलित आहार में। फ्रेंड, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Insta का लिंक मिल जाएगा। अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी, टेलीग्राम ग्रुप की भी मिल जाएगी, इंस्टाग्राम की भी मिल जाएगी, ज्वाइन कर लीजिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप की भी मिल जाएगी, 6260190944 पर आप व्हाट्सएप करके अपना नंबर भी सेव करा सकते हैं। इसके अलावा akanksha 1957 मेरी इंस्टाग्राम आईडी, आप मुझे इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं। आईसीएमआर या एनआईएन, एनआईएन का मतलब क्या होता है? एन एनआईएन का मतलब होता है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन, मतलब राष्ट्रीय पोषण संस्थान। ये जो एनआईएन को राष्ट्रीय पोषण संस्थान कहते हैं, और ये जो एनआईएन और आईसीएमआर द्वारा रिपोर्ट जारी की गई 2020 में, इसका मतलब होता है कि जो डेली का अलाउंस होता है उसको आरडीए बोला जाता है, उसके अनुसार प्रति 2000 केल्विन कैलोरी पर यदि आप 2000 केल्विन कैलोरी प्रतिदिन लेते हो तो उसके लिए फाइबर की कितनी मात्रा लेना है? 30 ग्राम। मतलब 2000 केल्विन कैलोरी पर प्रति कितनी मात्रा आवश्यक है फाइबर की? 30 ग्राम। फाइबर भी ग्राम में मापा जाता है, याद रखना, यूनिट का विशेष महत्व होता है। तो फाइबर की कितनी मात्रा निश्चित की गई है? 2000 केल्विन कैलोरी पर 30 ग्राम निश्चित की गई है। इसके अनुसार अनाज की प्रतिदिन कितनी मात्रा आवश्यक है? 250 ग्राम पर डे। पर डे अनाज की कितनी मात्रा आवश्यक है? तो पर डे अनाज की मात्रा आवश्यक है 250 ग्राम पर डे। 250 ग्राम प्रतिदिन अनाज आवश्यक होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अनाज की कितनी मात्रा आवश्यक होती है प्रतिदिन? 250 ग्राम प्रतिदिन। दालों की कितनी आवश्यकता होती है प्रतिदिन? दालें 85 ग्राम प्रतिदिन। दालें कितनी चाहिए है? 85 ग्राम प्रतिदिन चाहिए। अनाज कितना चाहिए? 250 ग्राम प्रतिदिन चाहिए। फल कितने चाहिए प्रतिदिन? 100 ग्राम प्रतिदिन फल की मात्रा आवश्यक है। दालों की कितनी है? 85 ग्राम प्रतिदिन है। फल की कितनी है? 100 ग्राम प्रतिदिन है। अनाज की कितनी है? 250 ग्राम प्रतिदिन है। और फैट या ऑयल की कितनी है? 27 ग्राम प्रतिदिन है। याद रखना, तेल कितना चाहिए है? 27 ग्राम प्रतिदिन चाहिए है। फल कितना चाहिए है? 100 ग्राम प्रतिदिन चाहिए है। दाल 85 ग्राम और अनाज 250 ग्राम प्रतिदिन चाहिए। इसके अलावा nuts and seed, nuts and seed की प्रतिदिन कितनी मात्रा चाहिए? नट्स एंड सीड की 35 ग्राम प्रतिदिन मात्रा आवश्यक होती है। नट्स और सीड की कितनी प्रतिदिन? 35 ग्राम मात्रा नट्स और सीड की आवश्यकता होती है। इसके अलावा 100 ml दूध जो आप पीते हैं उससे आपको कितना ग्राम प्रोटीन मिलता है?
तो एक अगर 100 ml दूध आप पीते हैं तो 100 ml दूध से तीन से चार ग्राम प्रोटीन आपको मिलता है। नट्स और सीड से कितना मिलता है? पैंतीस, नो सॉरी, नट्स और सीड कितने प्रतिदिन चाहिए है? पैंतीस ग्राम प्रतिदिन चाहिए। और हंड्रेड एम एल दूध से कितना प्रोटीन मिलता है? तीन से चार ग्राम प्रोटीन मिलता है। गर्भवती महिला को विटामिन डी, विटामिन डी इतना सरल है ना, विटामिन डी की कमी से रिकट्स नामक रोग हो जाता है, ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोक्लेसिया, ये सारे विटामिन डी से संबंधित हैं। इसके अलावा एक रेटिनी नामक रोग हो जाता है, सॉरी टिटेनी नामक, रेटिनी नहीं टिटेनी, टिटेनी नामक एक रोग हो जाता है, विटामिन डी की कमी से ही होता है। और चाहे गर्भवती महिला हो, चाहे धात्री महिला हो, चाहे सामान्य पुरुष हो, चाहे सामान्य महिला हो, इन सभी को कितनी आवश्यक होती है, कितनी मात्रा इसकी आवश्यक होती है? 600 इंटरनेशनल यूनिट। गर्भवती महिला को विटामिन डी की कितनी मात्रा आवश्यक होती है? 600 इंटरनेशनल यूनिट। प्रतिदिन साधारण पुरुष को कितनी? 600 इंटरनेशनल यूनिट। साधारण महिला को कितनी? 600 इंटरनेशनल यूनिट। याद रखना, आयु को ही बोलते हैं इंटरनेशनल, आयु का ही फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल यूनिट। तो विटामिन डी हमेशा आयु में ही नापा जाता है। प्रतिदिन स्तनपान करने वाली महिलाओं को भी कितनी विटामिन डी की आवश्यकता होती है? तो 600 अंतर्राष्ट्रीय यूनिट या 600 इंटरनेशनल यूनिट की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज का क्वेश्चन, बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन थे। कल नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, इसके पूरे पार्ट देखिएगा, जल्द से इसके दो दो वीडियो लेके आऊँगी और मैराथन भी लेके आऊँगी। न्यू है चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं, ये पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप कीजिएगा। Okay friends, thank you.